आज के इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसे टिप्स बताने वाला हूँ जिसे फॉलो करने के बाद आप ज्यादा से ज्यादा स्मार्ट दिखोगे आप बहुत स्मार्ट दिखने लगोगे आप सोच भी ने सकते कितने स्मार्ट दिखने लगोगे आप स्मार्ट हो, स्मार्ट नहीं हो, गोरे हो, काले हो, कोई फर्क नहीं पड़ता So, let's start the video वीडियो को एक लाइक कर दे क्योंकि आपके एक लाइक से हमारा पाउर दोगुना हो जाता है पॉइंट नमर वन, अपने टॉप और बॉटम पे फोकस करो Human psychology कहती है कि जब कोई इंसान किसी को देखता है तो वो सबसे पहले उसके दो चीज़ों को देखता है और उसी से उसको जज़ करता है और यही दो चीज़ आपको ज्यादा से ज्यादा स्मार्ट दिखाते हैं पहला हो गया टॉप आपका हैरेश्टाइल और दूसरा बॉटम यानि आपके शूज कोई इंसान लालू कट-कटा के घूम रहा है I am sure आप उस पे हसोगे और किसी इंसान का हैरेश्टाइल बहुत अच्छा है काफ़े अट्रेक्टिव है उसके चेहरे पे सूट करता है तो वो इंसान एट्रेक्टिव एंड सेक्सी दिखेगा और साइकोलोजी कहता है कि आपके सूज आपकी वैल्यू डिसाइड करते हैं लोग सबसे पहले आपके पैरों को नोटिस करते हैं कोई ऐसा वैसा पहन के आजाए सूज तो हम लोग बोलते हैं ना कि आरे ये तो दादा वाला पहन के आ गया है तो अपने टॉप और बॉटम पे फोकस करो ये दोनों चीज आपकी इमेज डिसाइड करती है या आप एक स्मार्ट इंसान हो या फिर एक बेवकूफ इंसान सेकेंड नमर पॉइंट है हेल्दी और ब्राइट स्किन देखो आप गोरे हो या काले हो कोई फर्क नहीं परता आपकी स्किन हेल्दी और चमकदार होनी चाहिए ताकि आप एट्रेक्टिव लगो इसके लिए आपको अपनी डाइट सुधार नहीं होगी जो भी एक्टर्स एक्टर्स देखती हो न वो बहुत मैनत करते हैं अपने फेस को लेकर क्योंकि जो खाओगे वही आपके चेहरे पे दिखेगा बाहर का खाना छोरो, घर का खाना खाओ और ज्यादा से ज्यादा जूस पियो औरेंज जूस, पोमीग्रेनेट जूस एंड कोसिस करो हर दिन सुबा सुबा उठके नीमू पानी जरूर पियो अपने खाने में जादा से जादा फ्रूट्स एंड सबजीयों को सामिल करो इससे आपका फेस जादा चमकदार और काफी जादा हेल्दी लगेगा देखो दोस्तों अगर आप स्मार्ट दिखना चाहते हो ओनेश्टली तो आपको ये समझना होगा कि कपड़े और एससेसरीज इसमें अहम भूमिका निभाते हैं इनके बिना आप कतई स्मार्ट नहीं देख सकते कपड़ों में क्या चीज फोकस करना चाहिए देखो बस तीन चीज पे फोकस करो सही कलर जो आपके बॉड़ी पे सूट करे और सही तरीके से मैचिंग हो कभी भी कुछ खरी दो तो मम्मी से और दुकान वाले से कभी मत पूछो क्योंकि ये आपको हमेशा बताएंगे कि आप स्मार्ट ही दिख रहे हो भले आप साक्षात बंदर ही क्यों न दिख रहे हो तो अपने दिमाग से अपने तरीके से देखो मैचिंग है या नहीं जरूरी नहीं कि कोश्ली हो ब्रैंडिड हो कोई फर्क नहीं पड़ता उसके बाद एक क्लीनिंग सही से साफ होना चीए एंड उसके बाद प्रेस करके उसको अच्छे से फिनिस करो एंड आम शियोर कि वो आप पे फिट हो एंड बात करेंगे एसेसरीज की तो ये आपके ओवरल लुक को चार चांद लगाते हैं एसेसरीज यानि घड़ी, नेकलेस, ब्रेसलेट्स जो भी एक्स्टर आप डालते हो ये चीज़ जो होती हैं आपके ओवरल लुक को अट्रेक्टिब बनाती हैं एंड आलसो आपको वैल्यूएबल बनाती हैं घड़ी तो जरूर ही पहनो और ब्रेसलेट्स वगेरा भी पहनो अब कपने और एसेसरीज पर अगर आप ध्यान दे देते हो और सही चूज करके पहनते हो सही तरीके से तब आप बहुत सही और बहुत स्मार्ट लगने लगते हो पॉइंट नमर फोर बता उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पर कनेक्ट हो सकते हो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है फॉलो कर लें कितने भी ब्रैंडड पहलो या कितने भी स्मार्ट दिखो तुम अगर दो चीज नहीं है तो सब फीके है पहला है कॉन्फिडेंस देखो दुनिया तुम्हें स्मार्ट समझे उससे पहले तुम्हें खुद को स्मार्ट समझना पड़ेगा अगर तुम कितने भी smart दिखो, अगर तुम्हारे दिमाग में ये है कि तुम smart नहीं दिख रहे हो, तो तुम अच्छा feel नहीं कर पाओगे, तुम्हें लगेगा सब इसलिए देख रहे है क्योंकि तुम गंदे दिख रहे हो, और जब तुम खुद को superior समझोगे, खुद को छो किसी को भी पसंद नहीं होता, आप अच्छे तभी लगोगे, जब आपके चहरे पे एक प्यारी सी smile रहेगी, एक हस्ता हुआ चहरा बहुत आकरशक लगता है, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं, एंड जरूरत मंद दोस्तों को जरूर से शेयर करें इस वीडियो को, थैंक्स वाचिंग आइज, लव यू अल